नमस्कार आप देख रहे हैं वे टाइम न्यूस बढ़ते हैं 36 गड़ की खबरों की ओर बस्तर के आदोहन कर रही है उन्होंने आरोप लगाते वे कहा कि आदिवासियों पर इतना अत्याचार हो रहा है लेकिन देश की प्रधान मंत्री एक बार भी मड़ी पूर नहीं गए साथ ही कहा कि 36 गड़ की सरकार स्वास शिक्षा पर खामोश है दोनों दल जात और धर्म के नाम से केवाल वोट लेने का काम कर रहे हैं अब CPI की ओर से नया बस्तर और नया 36 गड़ बनाना है और इसलिए CPI प्रदेश में 25 सीटों पर चुनाव लड़ने जारी है पास सीट CPI का साथ देगी और बागी 20 सीट पर अपना प्रत्याशी उतार रही है वहीं CPI ने बस्तर के साथ सीटों के प्रत्याशियों की पहली सुझी जारी की है जिसमें कोंटा से मनेशक कुंचाम नरायनपूर से फुल सिंग कचलाम कुंडगाउं से जय प्रकाश नेता चितर कोट से रामुराम मौरू, विजापूर से पी लक्षमी नरायन, दंतेवाडा से भीम सेन मंडावी और केश काल से दिनेश मरकाम को अपना उम्मेद्वार घोशित किया है और बागी सीटों पर जल दी नाम की घोशना करने की बात कही है आज हम लोग इसको एक नया मोड दिये, हमने तही किया कि 20 चुनावी कहत्र में हमने इलेक्षन कंटेस्ट करेंगे आज पहला सूची में हमने साथ नाम तही किया ये जो इलेक्षन हो रहा है, ये दोज़ाब 24 का पहले हम इसको सेमी फाइनल मानते है आज देश का हालत बहुत ही खराप है, कि अंदर में जो बीजेपी का सरकार है बीजेपी का सरकार आज देश को पीछे ले रहा है देश का GDP नीचे जा रहा है, रूप्या गिर रहा है, आमदानी बढ़ रहा है, रफ्तानी घट रहा है महेंगाई बढ़ रहा है बेरोजगारी बढ़ रहा है और ये सरकार धर्म के नाम पर जाती का नाम पर इस देश को तोड़ने की काम कर रहा है हम देख रहे हैं क्या हो रहा है मनिपूर में देख रहे हैं उतर प्रदेश में हरियाना में मद्यप्रदेश में रंक्यालोगों के उपर, आधिवाशियों के उपर, दलितों का उपर हो रहा है, और बीजेपी सहेगा, लेकिन कंग्रेस की सरकार और कंग्रेस के पार्टी 36 गड़ में, जो 36 गड़ का जो आम इसो से उसको नजर अंदाज कर रहा है, यहाँ बेरोजगारी बढ़ रहा है, और ना कंग्रेस, ना बीजेपी, दोनों बेरोजगारी के बाद नहीं कर रहे है, कोई हेल्थ का बारी में चर्चा नहीं कर रहे है, कल प्रदान मंत्री जी यहाँ थे, हम लोग यह उमीद रखे कि प्रदान मंत्री जी कम से कम रोजगार कैसे पैदा होगा, कैसे यहाँ का बेर कालेज बनाना जरूरी है लेकिन प्रदान मंत्री ने उसके उपर कुछ नहीं बोला यहां मिनेरल रिसोर्स है यहां खनीज है यहां जंगल है यहां सब कुछ है लेकिन बस्तर आज गरीब क्यों है आदिवाशियों को क्यों सोशन किया जाता है यहां का बेरोजकार नोजवान को कुछ काम नहीं मिल रहा है ये तमाम बात को लेके हम इलेक्षन में जाएंगे और ये दोनो बीजेपी और कॉंग्रेस का खिलाब हम लड़ेंगे हम सीपी एम को सीपी एमल को साथ में लेके जा रहे हम पी सीट में लड़ेंगे वी टाइम न्यूज के लिए जग्दलपूर से बास की ठागुर की रिपोर्ट